तो दोस्तों, Stock Market में इन्वेस्टमेंट करते समय बहुत सारी कंफ्यूजन्स होती हैं, स्पेशली डॉक्यूमेंटेशन को लेके। उनमें से एक डॉक्यूमेंटेशन है PAN Card, जो कि जनरली मैंडेटरी माना जाता है। लेकिन क्या सच में मैंडेटरी है ये? क्या आप इसके बिना भी Stock Market में ट्रेडिंग कर सकते हैं? तो इस वीडियो में इस सवाल का जवाब देंगे जो बिगिनर्स को ज़्यादातर होता है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, भारत में PAN Card की बहुत रेलेवेंस है। जहां पे फाइनेंस की बात आती है, चाहे वो individual हो, ऑर्गेनाइजेशन हो या कोई भी सरकारी महकमा ही क्यों ना हो, PAN Card is super duper important, in essence mandatory माना जाता है। फाइनेंस के अलावा अगर आप इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, जहाँ के पैसे का लेन देन होना है, खरीद फरोख्त होनी है, तो उस केस में भी स्पेसिफिक मापदंड रखे गए हैं। जैसे बैंक अकाउंट में से अगर आपको पैसा निकालना है तो एक लिमिट तक आप निकाल सकते हैं, उसके बाद आपको PAN Card देना पड़ेगा। अगर आपको गोल्ड खरीदना है तो दो लाख रुपए तक का गोल्ड खरीद सकते हैं, उसके बाद आपको PAN Card देना पड़ेगा। लेकिन Stock Market में जब आप निवेश करते हैं, चाहे आपने पाँच रुपये का स्टॉक खरीदना है या पाँच करोड़ का, PAN Card Mandatory है। जी हाँ, आप बिना PAN Card के Stock Market में डीमैट अकाउंट या ट्रेडिंग अकाउंट नहीं खोल सकते, चाहे आप माइनर ही क्यों ना हो। माइनर के केस में भी आपको अपने गार्डियन या पेरेंट का डीमैट अकाउंट खोलने के साथ साथ PAN Card देना ज़रूरी रहेगा। चाहे आप एनआरआई ट्रेडिंग अकाउंट खोलना चाहते हैं या आप इंस्टीट्यूशनल लेवल पे ट्रेडिंग करना चाहते हैं, तो आपको अपना खुद का PAN Card या फर्म का PAN Card देना पड़ेगा, जिसके बेस पे ट्रेडिंग होनी है। हालांकि डिजिटाइजेशन से पहले कुछ समय तक, अगर हम दो हज़ार सन से पहले की बात करें तो उस समय PAN Card इतना मैंडेटरी डॉक्यूमेंट नहीं था, लेकिन अगर आपको उस टाइम का इन्वेस्टमेंट अभी निकालना है तो आपको आज का PAN Card आपको देना पड़ेगा, मैंडेटरी हो चुका है। हालांकि एक इसमें एक्सेप्शन है, जो सिक्किम स्टेट के रेजिडेंट हैं उनको दो हज़ार आठ से एक तरीके से, तरीके से एक्सेप्शन दी गई है, उनको सेबी के द्वारा राहत दी गई है कि उनको PAN Card देने की ज़रूरत नहीं है, उनको अपना रेजिडेंट प्रूफ दिखाना पड़ेगा कि वो सिक्किम से हैं और इन केस हैं तो वहाँ पे PAN Card की ज़रूरत नहीं रहती। तो उन लोगों को ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि आप बिना PAN Card के भी निवेश कर सकते हैं अगर आप सिक्किम के रेजिडेंट हैं तो। लेकिन बाकी राज्यों के जो रेजिडेंट हैं उनको नॉर्मल लेवल पे Stock Market में ट्रेडिंग करने के लिए PAN Card देना पड़ेगा, KYC करना पड़ेगा और उसके बाद ही वो Stock Market में कदम रख सकते हैं। तो दोस्तों, होपफुली आपकी बेसिक कंफ्यूजन्स PAN Card के अराउंड दूर हुई हो। इस वीडियो में बस इतना ही इंफॉर्मेशन देना था आपको। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। Stock Pathshala नाम से हमने नया YouTube चैनल भी क्रिएट किया है, उसको भी चेकआउट करें। Stock Market एजुकेशन के ऊपर है, इंग्लिश और हिंदी में उसके लिए आपको वीडियोस मिलते रहेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, bye bye.